जनता बराबर ये जानना चाहती है कि आपने पंचानवे हजार नौकरियां पंद्रह वर्षों में दी और नीतीश कुमार जी के शासन में सात लाख नौकरियां और साथ साथ रोजगार के अवसर हुनर को पहचान कर स्किल मैपिंग के जरिए, कौशल विकास के जरिए, आउटसोर्सिंग के जरिए लाखों लोगों को रोजगार मिल रहे हैं। तेजस्वी यादव लोगों को चाहे जितना भी बरगलाने की कोशिश करेंगे और बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के शासन में खामियां ढूंढने का प्रयत्न करेंगे, उतने ही उनके पैर दलदल में फंसते चले जाएंगे। तेजस्वी यादव को एक बात का पता तो चल ही गया है कि लालू जी के पंद्रह वर्षों के शासन की जो खौफनाक यादें हैं उसको बिहार की जनता भूलने के लिए कतई तैयार नहीं है। अब उन्होंने एक नया पैतरा खेला है, लालू जी की तस्वीरों को पोस्टर से गायब करके खुद को सामने रखा है।
नमस्कार, आप LiveCities देख रहे हैं, मैं हूं गरिमा भारती। बिहार में विधानसभा के चुनाव जल्द होने वाले हैं और राजनीतिक सरगर्मी काफी तेज हो गई है, ये सबों को मालूम है। इस बार के चुनाव में बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा होने वाला है। विपक्ष की ओर से लगातार बिहार में बढ़ती बेरोजगारी को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं। इन दिनों युवा भी अपनी ओर से मोर्चा खोले हुए हैं। जितने भी छात्र हैं वो लगातार सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे हैं। बेरोजगारी के मुद्दे को लेकर साथ दे रही हैं राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव और लालू प्रसाद यादव, यानी कि पूरा का पूरा विपक्ष इन दिनों छात्रों के साथ में है। लेकिन इसी को लेकर सत्ता पक्ष की ओर से जवाब आया है। तेजस्वी यादव को JDU के प्रवक्ता राजीव रंजन ने करारा जवाब दिया है। ये कहा है कि नीतीश शासन की खामियां खोजने के बजाय वो उन्नीस सौ नब्बे से लेकर दो हज़ार पाँच में उनके शासनकाल में क्या हुआ, उन्होंने कितनी नौकरियां दी, इन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान दे। ज़रा सुनिए राजीव रंजन ने क्या कुछ कहा है।
तेजस्वी यादव लोगों को चाहे जितना भी बरगलाने की कोशिश करेंगे और बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के शासन में खामियां ढूंढने का प्रयत्न करेंगे, उतने ही उनके पैर दलदल में फंसते चले जाएंगे। इसलिए कि जनता बराबर ये जानना चाहती है कि आपने पंचानवे हजार नौकरियां पंद्रह वर्षों में दी और नीतीश कुमार जी के शासन में सात लाख नौकरियां और साथ साथ रोजगार के अवसर हुनर को पहचान कर स्किल मैपिंग के जरिए, कौशल विकास के जरिए, आउटसोर्सिंग के जरिए लाखों लोगों को रोजगार मिल रहे हैं। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जान फूकी जा रही है, तो कोई तुलना तो नहीं हो सकती है। और जहां तक अन्य प्रश्न है उद्योगों को लेकर के, तो अभी शायद उन्हें जानकारी नहीं होगी कि नए विचारों के लिए स्टार्टअप पॉलिसी देश में सबसे पहले बिहार ने लागू किया दो हज़ार सोलह में, और आज जब स्टार्टअप की रैंकिंग जारी की गई है तो इन विचारों को सबसे प्रमुखता के साथ देश के सामने लाने के लिए बिहार को पहले नंबर पर स्थान दिया गया है। शायद इस फर्क को जिस दिन तेजस्वी यादव समझ लेंगे तब वो जनता के मन में नीतीश कुमार जी के प्रति जो स्नेह और प्यार है उसका कारण समझ पाएंगे। दरअसल तेजस्वी यादव को एक बात का पता तो चल ही गया है कि लालू जी के पंद्रह वर्षों के शासन की जो खौफनाक यादें हैं उसको बिहार की जनता भूलने के लिए कतई तैयार नहीं है और न ही उन्हें माफी देने के लिए वो तैयार दिखती है। अब उन्होंने एक नया पैतरा खेला है, लालू जी की तस्वीरों को पोस्टर से गायब करके खुद को सामने रखा है, लेकिन एक वंशवादी व्यवस्था का जो सबसे बड़ा सच है कि तेजस्वी यादव लालू जी और राबड़ी जी के सुपुत्र हैं, उनका खुद का कोई वजूद नहीं है, उनका खुद का ना कोई अनुभव है, ना उन्होंने मिट्टी से जुड़े सवालों पर कभी कोई संघर्ष किया है। सोने का चम्मच लेकर के सियासत में आए हैं और इसीलिए जब खुद का कोई वजूद नहीं है और पिता की पहचान से भी उन्हें अब डर है।
तो तेजस्वी यादव पर जोरदार हमला सत्ता पक्ष की ओर से बोला गया है। बेरोजगारी के मुद्दे को इन दिनों लगातार तेजस्वी यादव उठाते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन सत्ता पक्ष की ओर से ये कहा जा रहा है कि जितनी नौकरियां नीतीश कुमार के शासनकाल में लोगों को दी गई है उसके आधे भी लालू प्रसाद यादव ने लोगों को नहीं दी है। और जहां तक बात रही तेजस्वी यादव की, जो इन दिनों इतना ज़्यादा बोल रहे हैं, ऐसा JDU के प्रवक्ता का कहना है कि वो खुद सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए हैं। कहीं ना कहीं उन पर राजनीतिक वंशवाद का आरोप, पॉलिटिकल नेपोटिज्म का आरोप जो है वो सत्ता पक्ष की ओर से लगाया जा रहा है कि तेजस्वी यादव ने कभी भी जमीनी तौर पर संघर्ष नहीं किया। अपने माता और पिता के विरासत के चलते आज तेजस्वी यादव लाइमलाइट पर हैं। लेकिन सत्ता पक्ष ने जवाब दिया है कि उन्होंने नौकरियां दी है, लेकिन विपक्ष और जो छात्र हैं उनके भी सवालों को छोड़ा नहीं जा सकता है। लगातार सवाल उठ रहे हैं कि बिहार में आखिरकार रोजगार कहाँ है, पलायन क्यों करना पड़ रहा है, छात्र अब भी मोर्चा क्यों खोले हुए हैं। देखने वाली बात ये होगी कि आने वाले विधानसभा चुनाव तक और क्या क्या चीज़ें बिहार में होती है, बिहार की राजनीति में क्या कुछ बदलाव होते हैं, तमाम अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। हमारे चैनल LiveCities को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और Facebook पेज पर भी उसे लाइक करें। धन्यवाद।